हेलो गाइस, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं इंग्लैंड वुमेन और पाकिस्तान वुमेन के बीच टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के उन्नीसवें मैच के बारे में, जो कि खेला जाने वाला है शाम को छह बजकर तीस मिनट पर Newlands Cape Town South Africa में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी पूरी जानकारी देने वाला हूँ, इन डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा, जिससे आपको ड्रीम इलेवन की टीम बनाना बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाला है। ध्यान रखिएगा, आपको top batters, four bowler, last में डेमो टीम भी मिलने वाली है। तो मेक श्योर की वीडियो को आप लोग अंत तक देखें। अगर मैच की बात किया है तो पिच की बात किया है, ध्यान रखना न्यूलैंड्स केप टाउन का पिच बैलेंस सरफेस होने वाला है, जहां पर चेज करने वाली टीम को एडवांटेज रहने वाला है, क्योंकि सेकंड इनिंग खासकर ज़्यादा रात में होने वाला है, ड्यू गिरेगा इसके कारण। और फास्ट बॉल्स और स्पिनर्स यहां पर जनरली इक्वल हेल्प पाते हैं। एवरेज पासिंग स्कोर की बात की है तो एक सौ चालीस से एक सौ चार बन सकता है, मतलब कि हाई स्कोरिंग मैच होने वाला नहीं है, तो इस बात का ध्यान रखना। और इंग्लैंड वुमेन और पाकिस्तान वुमेन के बीच हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात की है टी ट्वेंटी क्रिकेट में टोटल चौदह मैचेस खेले गए हैं दोनों टीमों के बीच में, जिसमें इंग्लैंड वुमेन ने तेरह मैच में जीत दर्ज की है, वहीं पाकिस्तान वुमेन की टीम सिर्फ एक मैच में जीत दर्ज कर पाई है। तो श्योरली इंग्लैंड वुमेन का पलड़ा इस मैच में भारी रहने वाला है। और अगर वेन्यू रिकॉर्ड की बात किया है तो इस ग्राउंड पर न्यूलैंड्स केप टाउन में टोटल तिहत्तर टी ट्वेंटी के मैच खेले गए हैं। अभी साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग के भी कुछ मैच यहाँ पर खेले गए थे। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने तैंतीस मैच में जीत दर्ज किया, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने उनतालीस मैच में जीत दर्ज किए। एक मैच यहाँ पर वॉश आउट हो गया था बारिश के कारण, लेकिन इस मैच में बारिश की ऐसी कोई संभावना नहीं है। ध्यान रखना, जैसे मैंने बताया Pitch Report में कि चेज करने वाली टीम को यहाँ पर एडवांटेज रहने वाला है थोड़ा बहुत। अब हम लोग बात करेंगे इंग्लैंड वुमेन की। इनकी बात की है लास्ट के पांच मैचों में से पांच के पांचों टी ट्वेंटी मैच में जीत दर्ज हुई है। यहाँ से ओपन करने वाले मोस्ट प्रॉब्ली सोफिया डंकले, उनके साथ ओपन करेंगे डेनियल वाट। सोफिया डंकले की बात की है टी ट्वेंटी में इनका बयालीस मैच में छह सौ बाईस रन है, चौबीस करोड़ से एक विकेट निकाली है। राइट आर्म लगभग बॉलिंग कर सकती है, लेकिन बॉलिंग कराने के चांसेस बहुत ही कम रहने वाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो उनसठ, साठ not out, चौंतीस, चार और दस अच्छे फॉर्म में चल रही, इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है मेरे हिसाब से हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में, खासकर इस मैच में। डेनियल वाट आएंगे उनके साथ। टी ट्वेंटी में इनका एक सौ इकतालीस मैच में बाईस सौ छिहत्तर रन है, इक्कीस करोड़ से छियालीस निकाली है। हेड टू हेड मैच की बात किया है तो तेरह मैच खेल चुकी हैं पाकिस्तान उनके खिलाफ दो सौ ग्यारह रन स्कोर किया टी ट्वेंटीज में, सात विकेट निकाली है, लेकिन इसके बॉलिंग कराने चांसेस इसके भी नहीं रहने वाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो चौबीस did not bat, ग्यारह, सोलह और जीरो। ध्यान रखना हेड टू हेड कॉन्टेस्ट की बात किया है तो पाकिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटीज में इनका रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं है, तेरह मैचों में सिर्फ सत्रह की ओर से रन बनाया है और रिसेंट फॉर्म भी इनका इतना अच्छा नहीं है, तो मेरे सबसे इतनी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला नहीं है। और उसके साथ साथ ध्यान रखना है कि ये बैलेंस सरफेस होने वाला है, बैटिंग पिच होने वाला नहीं है। एलाइस कैप्से आएंगे उनके बाद टी ट्वेंटी में इनका नाम तेरह मैच में तीन सौ एक रन है, तीस की ओर से एक विकेट निकाली है। ये भी राइट आर्म ओवर बॉलिंग कर सकती है, लेकिन इसके बॉलिंग कराने चांसेस बहुत ही कम रहने वाले हैं। और रिसेंट फॉर्म की बात की है सत्रह, इकसठ रन जीरो कट, तेरह रन, इक्यावन रन, तीन रन, थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही हैं, तो थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है मेरे हिसाब से इस मैच में। नटालिया स्वेबर आएंगी टी ट्वेंटी में इनका एक सौ छः मैच में दो हज़ार चौवन रन है, पच्चीस करोड़ से अठहत्तर विकेट निकाली हैं। ये राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करती हैं और अभी तक टी ट्वेंटीज में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के तीन मैच खेले हैं, जिसमें हर मैच में दो दो ओवर कराया है, अपने पूरे पूरे चार ओवर नहीं करा रही है, लेकिन बैटिंग से आपको पॉइंट दे रही है। रिसेंट फॉर्म की बात की है चालीस not out zero cut, पाँच रन जीरो कट दो बार डालकर, पचास रन जीरो कट दो बार डालकर। पिछले मैच में हम लोगों ने इसको कैप्टन बनाया था।
जिससे हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में क्लीन स्वीप हुआ था। तो कुछ ऐसा ही इस मैच में होने वाला है। बस आपको मेक श्योर की वीडियो को अंत तक देखें और Telegram चैनल से जुड़े रहना है लास्ट मिनट अपडेट्स के लिए। हेड टू हेड मैच की बात किया है तो पाकिस्तान उनका नौ मैच खेली है टी ट्वेंटी में, एक सौ अड़तालीस रन स्कोर के अट्ठारह करोड़ से नौ निकाली हैं। नौ मैचों में नौ विकेट भी ले चुकी है टी ट्वेंटी में पाकिस्तान के खिलाफ, तो इस बात का ध्यान रखना है। हैदर नाइट आएंगी टी ट्वेंटी में, इनका छियानवे मैच में पंद्रह सौ अड़तालीस रन, तेईस करोड़ से इक्कीस विकेट निकाली हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है, सात मैच खेली एक सौ अड़सठ रन स्कोर के अट्ठाईस करोड़ से दो विकेट निकाली हैं। पाकिस्तान उनके खिलाफ रिसेंट फॉर्म की बात की है, नौ रन जीरो का डिनर बॉल नाइदर बैट बत्तीस not out चौदह और अट्ठाईस, थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं तो थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है मेरे हिसाब से, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं। अमी जोन्स आएंगी टी ट्वेंटी में काम तिरासी मैच में बारह सौ एक रन है बाईस करोड़ से। हेड टू हेड मैच की बात की है, नौ मैच खेली है एक सौ सत्तानवे स्कोर के अट्ठाईस करोड़ से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो छः बारह did not bat बारह और चालीस, थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है, थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। साथ में ध्यान रखना है आपको विकेट कीपिंग पॉइंट देने वाली है। सोफिया कैस्टन आएंगी टी ट्वेंटी में काम अड़सठ मैच में एक सौ छिहत्तर रन है तिरानवे विकेट निकाली हैं, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेती हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है, छः मैच खेली हैं, दो रन स्कोर किया ग्यारह विकेट निकाली हैं। बॉलिंग से इसका रिकॉर्ड पाकिस्तान उनका बहुत ही अच्छा है, तो इस बात का ध्यान रखना है। रिसेंट फॉर्म की बात की है, zero wicket did not ball तीन विकेट तीन विकेट या not out एक विकेट, अच्छे फॉर्म में चल रही है, इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है मेरे हिसाब से बॉलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। खासकर कैथरीन ब्रांट आएंगी टी ट्वेंटी में काम एक सौ दस मैच में पाँच सौ नब्बे रन एक सौ बारह विकेट निकाली है, ये भी थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेती है। और हेड टू हेड मैच की बात की है, नौ मैच खेली हैं, बत्तीस रन स्कोर के आठ विकेट निकाली हैं। रिसेंट फॉर्म की बात किया, एक रन एक विकेट एक विकेट पाँच रन और एक विकेट जीरो रन जीरो विकेट। भले इसका फॉर्म थोड़ा बहुत अच्छा ना रहा हो, एक मैच में विकेट नहीं मिला है, बाकी तीन मैच में विकेट मिला है, लेकिन ये डेथ में बॉलिंग करा रही है लगातार, हर मैच में एक ओवर कम से कम, तो इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है इस मैच में भी मेरे हिसाब से। सारा ग्लेन आएंगे टी ट्वेंटी में काम चौवालीस मैच में चौवन विकेट है। हेड टू हेड मैच की बात किया, चार मैच खेली सात विकेट ले चुके पाकिस्तान उनका। और रिसेंट फॉर्म की बात की है, तीन विकेट एक विकेट एक विकेट तीन विकेट दो विकेट, अच्छे फॉर्म में चल रही है, बॉलिंग कर रही है, मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। चार्ली डीन आएंगी टी ट्वेंटी में काम आठ मैच में तेरह विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है, सात नौ तीन विकेट एक विकेट जीरो विकेट दो विकेट जीरो विकेट, थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से इतनी अच्छी पिक होने वाला नहीं है। खासकर ध्यान रखना ये पिच फास्ट बॉल को ज़्यादा सूट करने वाला है। लॉरेन बेल आएंगे टी ट्वेंटी में काम नौ मैच में ग्यारह विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है, तीन wicket did not ball zero wicket एक विकेट और एक विकेट, थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। न्यूलैंड्स केपटाउन वाले पिच पर खासकर स्टार्टिंग को हाथ डालने वाली है। के Brunt L Bell C Dean that को डालेंगी एन स्वीबर यल बेल या स्टंट के ब्रंट। बेंच में इधर से चार प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है इनमें से इनके स्टेट्स आपको लास्ट मिनट अपडेट्स में Telegram चैनल पर मिल जाएंगे। अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन खासकर पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से इस मैच में सोफिया डंकले को। उसके साथ बात की है इधर से आप एलाइस कैप से ट्राई कर सकते हैं, मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, लेकिन थोड़ी बहुत कम इंपॉर्टेंट रहेंगी। टीम में रखकर चलना है, कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं खेलना है। नटालिया स्वीबर को पिक करना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। उसके साथ साथ हैदर नाइट को आप ट्राई कर सकते हैं, मेरे हिसाब से इतनी इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहने वाली है। उसके साथ साथ बात की है तो इधर से आप पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से अमी जेम्स को विकेट कीपिंग सेक्शन से। उसके साथ साथ बात की है सोफिया गस्टन, कैथरीन ब्रंट को पिक करना है, इधर से पिक करना है मेरे हिसाब से सरा ग्लेन को। अधिकतर ज़्यादा प्लेयर इधर से ही लेकर चलने हैं मेरे हिसाब से, क्योंकि इंग्लैंड एक बहुत ही तगड़ी टीम है, लॉरेन बेल को भी पिक करना है। तो ये तो बात हो गई इंग्लैंड वुमेन की। अब बात करते हैं दूसरी टीम यानी कि पाकिस्तान वुमेन की। इनकी बात की है लास्ट के पांच टी ट्वेंटी मैचों में से सिर्फ एक में जीत दर्ज हुई है।
बाकी के चार मैच में हार करा रहे हैं, टीम इतनी अच्छी परफॉर्म नहीं कर रही है। यहाँ से ओपन करने वाली है मोस्ट प्रॉब्ली सिदरा अमीन, उनके साथ ओपन करने वाली है मुनीबा अली। सिदरा अमीन की बात की है टी ट्वेंटी में काम पैंतीस मैच में चार सौ इक्यासी रन है पंद्रह की ओर से, लेकिन हेड टू हेड मैच की बात की है तीन मैच खेली इंग्लैंड उनका सिर्फ नौ रन स्कोर कर पाई हैं। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो चौंतीस एक पंद्रह ग्यारह और आठ, इतना अच्छा रिसेंट फॉर्म नहीं है। साथ में ध्यान रखना हेड टू हेड स्टेट भी इतना अच्छा नहीं है, तो मेरे हिसाब से इतनी इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगी। मुनीबा अली आएंगे उनके साथ टी ट्वेंटी में काम छियालीस मैच में छः सौ साठ रन है पंद्रह की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की है तीन मैच खेले हैं चौदह रन स्कोर कर पाई हैं, ये भी इनका भी स्टेट बहुत ही खराब रहा है, ध्यान रखना। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक मैच को छोड़ दिया जाए तो ध्यान देना बाकी के चार मैच में इनका भी फ्लॉप रही है, इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा है। तो मेरे हिसाब से बहुत ही कम इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली हैं। हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में भी बिस्मा मरूफ आएंगे टी ट्वेंटी में ग्राम एक सौ बत्तीस मैच में छब्बीस सौ अट्ठावन रन है, सत्ताईस करोड़ से छत्तीस विकेट निकाली हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है चौदह मैच खेली इंग्लैंड ने उनका दो चार रन स्कोर किया, सात विकेट निकाली हैं। बॉलिंग करा सकती है लेकिन इसके बॉलिंग का चांसेस नहीं रहने वाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो चौबीस did not bowl neither bat अड़सठ not out चार और छब्बीस, थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है तो थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है मेरे हिसाब से। पाकिस्तान वुमन की बैटिंग लाइन की तरफ से खासकर निदा डार आएंगी टी ट्वेंटी में ग्राम एक सौ उनतीस मैच में सोलह सौ छिहत्तर रन है, अट्ठारह की ओर से एक सौ पच्चीस विकेट निकाली हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है बारह मैच खेले हैं जिसमें एक सौ तेरह रन स्कोर किया, दस की ओर से सोलह विकेट निकाली है। इंग्लैंड के खिलाफ ध्यान रखना, इंग्लैंड के खिलाफ इसका बॉलिंग से रिकॉर्ड अच्छा है, बैटिंग से थोड़ा बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन बॉलिंग से आपको विकेट निकाल कर देने वाली है मेरे हिसाब से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो did not bat neither bowl zero run zero wicket, तैंतीस रन दो विकेट, सत्ताईस रन दो विकेट, अच्छी गेंदबाजी कर रही है, साथ में आपको बैटिंग से थोड़ी बहुत पॉइंट दे रही है, तो इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। और कैप्टन वाइस कैप्टन भी खेल सकते हो इसको हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में भी। आलिया रियाज आएंगे टी ट्वेंटी में काम इकहत्तर मैच में सात सौ उन्यासी रन है, उन्नीस करोड़ से सत्रह निकाली हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है तीन मैच खेली हैं, बासठ रन स्कोर किया, बीस करोड़ से एक विकेट निकाली है। इंग्लैंड वुमन खिलाफ रिसेंट फॉर्म की बात की है अड़तालीस not out दो wicket, did not bowl neither bat तीन not out zero wicket और उनतीस रन। ध्यान रखना वर्ल्ड कप के एक मैच में इसने एक ओवर कराया था, लेकिन इसके बॉलिंग चांसेस बहुत ही कम रहने वाले हैं, इस बात का ध्यान रखना है। उमामा सोहेल आएंगे टी ट्वेंटी में क्रम तिरालीस मैच में चार सौ तीस रन है, बारह की ओर से तेरह विकेट निकाली हैं। राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलिंग करती है और हेड टू हेड मैच की बात की है चार मैच खेली है इंग्लैंड के खिलाफ उनचास रन स्कोर किया है, एक विकेट निकाली है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो तीस रन दस run did not bowl neither bat zero wicket और जीरो not out. ध्यान रखना इनके बॉलिंग कराने चांसेस बहुत ही कम रहने वाले हैं। अगर ये बॉलिंग कराती भी हैं तो सिर्फ एक या दो ओवर, साथ में बैटिंग बहुत ही नीचे कर रही है। पिछले वाले मैच में फातिमा सना ने इससे ऊपर बल्लेबाजी किए थे, तो मेरे हिसाब से इतनी इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहने वाले नहीं है ये हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में। फातिमा सना आएंगी टी ट्वेंटी में काम तेईस मैच में एक सौ सात रन है, पंद्रह विकेट निकाली हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है एक मैच खेली है जिसमें कोई विकेट नहीं मिला है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो जीरो विकेट दस रन एक विकेट, जीरो विकेट एक विकेट नौ not out एक विकेट। ऐमन अनवर आएंगे टी ट्वेंटी में काम सैंतीस मैच में उनतीस विकेट है। हेड टू हेड मैच की बात की है तीन मैच खेली हैं, चार विकेट निकाली हैं। इसका थोड़ा बहुत रिकॉर्ड अच्छा है इंग्लैंड वुमन का, लेकिन रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक wicket zero wicket zero wicket zero wicket zero wicket दो ओवर डालकर और जीरो विकेट एक ओवर डालकर। ध्यान रखना पिछले दो मैचों में कि एक में एक ओवर डाला, एक में दो ओवर डाला, साथ में इनको पिछले चार मैच में विकेट नहीं मिले हैं। तो मेरे हिसाब से इनका ईसन फॉर्म इतना अच्छा नहीं है, इतना इंपॉर्टेंट पिक होना नहीं है। मेरे हिसाब से हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। नसरा संधू आएंगे टी ट्वेंटी में इनका चालीस मैच में बयालीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है दो विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, चार विकेट और एक विकेट। थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना ये पिच फास्ट बॉल को ज़्यादा सूट करने वाला है और स्पिनर्स को कम, तो इस बात का ध्यान रखना है। और खासकर अगर पाकिस्तान उनकी टीम पहले गेंदबाजी करती है तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाली है, इस बात का ध्यान रखना है। तो वह आसान आएंगे टी ट्वेंटी में इनका बीस मैच में सोलह विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो जीरो कट, एक विकेट, जीरो कट, एक विकेट और एक विकेट। इनका भी फॉर्म इतना अच्छा नहीं है, मेरे हिसाब से इतना इंपॉर्टेंट पिक होना नहीं है। साथ ही इकबाल आएंगे टी ट्वेंटी में इनका सोलह मैच में सोलह विकेट है। हेड टू हेड मैच की बात किया एक मैच के लिए कोई विकेट नहीं मिला है। और रिसेंट फॉर्म की बात किया तो लास्ट के पाँच मैच में विकेट मिला, एक मैच में दो विकेट मिला है। तो थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली मेरे हिसाब से, लेकिन bowling slow left arm orthodox करती है, तो इस बात का ध्यान रखना है। स्टार्टिंग को ओवर डालने वाली हैं S Iqbal, A Anwar, N Dar. Death cover डालेंगी T Hasan, S Iqbal, N Dar और एन संधू। बेंच में इधर से भी चार प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है इनके स्टेट्स आपको लास्ट में सब Telegram चैनल पर मिल जाएंगे। अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन खास का पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से। इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक होने वाली है बिस्मा मरूफ। उसके साथ साथ बात किया इधर से आप आलिया रियाज को भी ट्राई कर सकते हैं और उसके साथ साथ निदा डार को पिक करना है। और इधर से बात की जाए तो मेरे हिसाब से आप पिक कर सकते हैं फातिमा सना को। इधर से आप सादिया इकबाल में से किसी को ट्राई कर सकते हैं। तो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका कंप्लीट। अब बात करते हैं डेमो टीम की। डेमो टीम की बात करने से पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हो चैनल को SCBRIBE कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा मैं आने वाले हर मैच कवर करने वाला हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो आप देख सकें। इसके लिए चैनल को SCBRIBE करना बहुत ही जरूरी है। बात करते हैं डेमो टीम की। तो डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है ए जोन्स को, बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा है बी मरूफ यस डंकले को, ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने रखा है एन स्वीबियर, एन डार्क के ब्रंट ए कैप्से को और बॉलिंग सेक्शन से मैंने रखा है S Ekaston, S Glenn, L Bell, S Iqbal को। कैप्टन में रहने वाली हैं एन स्वीबर, वाइस कैप्टन रहेंगी एन डार। लेकिन फाइनल टीम नहीं, फाइनल टीम आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी टॉस और लाइन आउट होने के बाद। तो thank you भाई को, और वीडियो पसंद आओ तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को SCBRIBE करना, साथ ही साथ Telegram चैनल को ऑन करना मत भूलना, क्योंकि Telegram चैनल पर आपको फाइनल टीम मिलने वाली है। Telegram चैनल का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और अगर आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर भी सबसे ऊपर टॉप पर पिन क्या मिल जाएगा। Thank you.